हमारे साथ जुड़े रहने के लिए gyan tube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। क्या आपका भी Pdf file open नहीं हो रहा है? क्या आप जानना चाहते हैं कि पीडीएफ फाइल को हम ओपन कैसे कर सकते हैं? तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। हेलो नमस्ते, मेरा नाम है सनोज। तो चलिए इसे देखने के लिए चलते हैं हम अपने फ़ोन पे। सो, यहाँ पर अब हम अपने फ़ोन पे हैं और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम पीडीएफ फाइल को ओपन कैसे कर सकते हैं, क्योंकि पीडीएफ फाइल जो है वो ओपन नहीं हो रहा है। तो अगर ओपन नहीं हो रहा है तो उसे हम कैसे ओपन कर सकते हैं वही हम देखने वाले हैं। चलिए सबसे पहले तो यहाँ पे मैं फाइल मैनेजर पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे डॉक्यूमेंट पे जाते हैं तो यहाँ पे कुछ मेरा पीडीएफ फाइल है। इसे अगर आप भी इस तरह से पीडीएफ फाइल को ओपन करते हैं तो आपको क्या होगा, या तो उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ भी नहीं आएगा, या फिर अगर क्लिक कर रहे होंगे तो आपको डाउनलोड या फिर कुछ ऑप्शन ये सब दिखाई देता है। तो फिलहाल तो मेरे में पीडीएफ व्यूअर है, लेकिन अगर फिर भी आपका कोई भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं शो कर रहा है, अगर आपको पीडीएफ व्यू करने के लिए कोई भी एप्लीकेशन नहीं आ रहा है, डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बता दूं। सबसे पहले तो आपको क्या करना होगा, एक पीडीएफ व्यूअर आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके बाद आप पीडीएफ फाइल को देख पाएंगे, क्योंकि पीडीएफ फाइल को ओपन करने के लिए अलग से ऐप होता है जिसे इंस्टॉल होना चाहिए आपके फ़ोन में, तभी आपका पीडीएफ फाइल ओपन हो पाता है। वही मिसिंग हो जाने के कारण आपका पीडीएफ फाइल जो है वो ओपन नहीं हो पाता है। इसके लिए आपको एक ही सोल्यूशन करना है। सबसे पहले यहाँ से बाहर आना है और इसके लिए आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च में आपको टाइप करना है गूगल पीडीएफ व्यूअर। देख सकते हैं गूगल पीडीएफ व्यूअर आपको यहाँ पे टाइप करके सर्च कर देना है और ये इस तरह से यहाँ पे आ जाएगा। पाँच एम बी का ऐप है, आप आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। चलिए इसे इंस्टॉल होने देते हैं पहले तो। और देख सकते हैं अभी ये इंस्टॉलिंग हो रहा है, इंस्टॉल हो गया। अभी ये कहीं भी आपको फ़ोन में नहीं मिलेगा। देख सकते हैं इंस्टॉल हो गया है। अब यहाँ से हम बाहर आ जाते हैं। ये जो एप्लीकेशन है आपको यहाँ पे कहीं भी फ़ोन में दिखाई नहीं देगा, ये अंदर ही अंदर आपका काम करना शुरू कर देगा। अब वापस से हम जाते हैं फाइल मैनेजर पे और यहाँ पे ये रहा पीडीएफ फाइल, इस पे हम वापस से क्लिक करते हैं और अब हमें सेलेक्ट करना है गूगल पीडीएफ व्यूअर। इस पे हम क्लिक, सबसे पहले तो यहाँ पे हम don't ask again पे क्लिक करेंगे और गूगल पीडीएफ व्यूअर पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद अब जो हमारा पीडीएफ फाइल है वो इस तरह से ओपन होना शुरू हो जाएगा। जो भी पीडीएफ फाइल हम ओपन करेंगे वो इस तरह से ओपन होगा, कोई भी यहाँ पे प्रॉब्लम जो है वो नहीं आने वाला है। तो यही कारण होता है जिसके वजह से पीडीएफ हमारा ओपन नहीं हो पाता है। सो इसी तरीके से आप भी किसी भी पीडीएफ फाइल को अपने फ़ोन में ओपन कर सकते हैं।